जबलपुर पुलिस ने नशीले इंजेक्शन के कारोबार के खिलाफ बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है, जिसमें एक तस्कर के कब्जे से करीब 1100 नशीले इंजेक्शन बरामद किए गए हैं। कार्रवाई के दौरान आरोपी शख्स भागने में सफल हो गया, जिसकी तलाश की जा रही है। मामला हनुमान ताल थाना क्षेत्र का है, जहाँ पर रवि तिवारी नामक शख्स अपने घर के पीछे बने हुए जर्जर मकान के वेकाविल इंजेक्शन रखे हुए था और यह इंजेक्शन डॉक्टर की सलाह के बिना उपयोग करना प्रतिबंधित है। लेकिन रवि नशा करने वालों को यह इंजेक्शन बेच दिया करता था और बेचने के बाद न सिर्फ मुनाफा कमा रहा था, बल्कि लोगों के स्वास्थ्य के साथ भी खिलवाड़ कर रहा था। थाना प्रभारी ने बताया है कि मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई को अंजाम दिया गया। वहीं पर रवि मौके से भाग निकला है। पुलिस ने जब वहाँ पर छानबीन की तो घर के पीछे बने टालनुमा जर्जर आवास में यह इंजेक्शन मिले हुए, जिसके बाद में पुलिस ने रवि के खिलाफ औषधीय नियंत्रण अधिनियम के तहत मामला दर्ज करते हुए इंजेक्शन जब्त कर लिए हैं। इन इंजेक्शन की अनुमानित कीमत करीब बीस हजार रुपए बताई जा रही है।
थाना हनुमानताल पुलिस को एक अच्छी सफलता मिली है। नशे से संबंधित कुछ इंजेक्शन जो कि शेड्यूल एच के तहत आते हैं और उनको सामान्यतः कोई बिक्री नहीं कर सकता है। इनको नशा के रूप में या नशे के रूप में उपयोग करने के लिए इस तरीके की बिक्री अवैध रूप से करते चली आ रही है क्षेत्रों में, जो कि सूचनाएँ मिल रही थी। इसी सूचना के तहत हमें सूचना मिली थी कि इस प्रकार के इंजेक्शन रखे हुए एक रवि तिवारी करके है, अपने घर के पीछे टाल है, उसके टूटे हुए मकान में रखे हुए बेचने की फिराक में। पुलिस ने सूचना पर तस्दीक करते हुए कार्रवाई की है। तो उक्त घटनास्थल से रवि तिवारी भाग खड़ा हुआ और मौके पे हमें जो है ग्यारह सौ नग जो है यह एविल टाइप का होता है, पैकाविल कंपनी है, पैकाविल करके कंपनी है जो एविल का जो कॉम्बिनेशन होता है उसी प्रकार का इंजेक्शन है। तो ये हमने जो है ग्यारह सौ नग जब्त किया है और एक इंजेक्शन की कीमत लगभग लगभग नहीं, उन्नीस रुपये डली है। इस प्रकार से बीस हज़ार नौ सौ रुपये की कीमत का यह माल हमने पकड़ा है और इसके परीक्षण और जांच के लिए हम जो है ड्रग इंस्पेक्टर को पत्राचार करेंगे। चूँकि मौके से यह रवि तिवारी भाग खड़ा हुआ है, इसकी काफ़ी तलाश की है, फ़िलहाल यह भाग खड़ा हुआ है, शीघ्र ही इसकी गिरफ्तारी कर ली जाएगी। पूरे जो है कार्रवाई में जो है हमारे पुलिस टीम से उप निरीक्षक चंद्रभान सिंह और रामजी पांडे, ब्रजेश गौरव इनकी प्रमुख भूमिका रही है और वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश हमने प्राप्त कर रहे हैं। श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय सर का आदेश है कि इस प्रकार की जो भी गतिविधियाँ हैं लगातार जो है सूचना एकत्रित करके कार्रवाई की जाए। तो इसमें जो फरार आरोपी है उसको शीघ्र ही हम गिरफ्तार कर लेंगे और प्रकरण आज हम जो है इस पर पाँच बटे तेरह औषधि नियंत्रण अधिनियम के तहत प्रकरण पंजीबद्ध कर रहे हैं।
कहाँ का रहने वाला?
यह हमारे जो है सरकारी कुआँ मरघटाई है, वहाँ का यह रहने वाला है, थाना हनुमान ताली लगता है।